हेलो दोस्तों, नमस्कार, मैं DEEPAK ABHIYANTA स्वागत करता हूं आप सभी को अपने यूट्यूब चैनल ABHIYANTA CLASSES पर। तो दोस्त, जिसका इंतजार था वो आ गया है, जैसा कि काउंसलिंग लिस्ट आ गया है। 23 से 25 मार्च तक काउंसलिंग होना है, तो उसके लिए काउंसलिंग लिस्ट जारी कर दिया गया है, जैसा कि आप इस वीडियो में देख पाएंगे। इस वीडियो को पूरा, इस पीडीएफ को पूरा देखने के लिए आप Telegram Group में विजिट कर सकते हैं, वहाँ पर मैंने पीडीएफ को प्रोवाइड कर दिया है। सबसे पहले आप देख लीजिए कि कटअप अलग अलग दिया गया है सिविल, इलेक्ट्रिकल और मैकेनिकल के लिए। यहाँ पर देख सकते हैं यहाँ पर जो कटअप दिया गया है, सबसे पहले विद्युत यानी इलेक्ट्रिकल कनीय अभियंता के लिए कटअप दिया गया है, जैसा कि आप कैटेगरी वाइज यहाँ आप देख सकते हैं। उसके बाद अगर नीचे स्लाइड करेंगे, ये सिक्सटी परसेंट के लिए कटअप है, सिक्सटी परसेंट के लिए। उसके बाद नीचे आएंगे तो इलेक्ट्रिकल फोर्टी परसेंट के लिए कटअप यहाँ पर आपको देखने को मिल जाएगा। और उसके बाद जस्ट नीचे आएंगे तो दिव्यांग छात्रों के लिए कटअप ये मिल जाएगा। उसके बाद जैसे जैसे स्लाइड करते जाएंगे आपको वैसे वैसे कटअप दिखते जाएगा। जैसा कि देखिए यहाँ पर मैकेनिकल सिक्सटी परसेंट का कटअप ये है, मैकेनिकल सिक्सटी परसेंट का कटअप ये देख रहे हैं। और नीचे आपको लिस्ट भी दिखेगा, रजिस्ट्रेशन नंबर और नाम वाइज यहाँ पर लिस्ट भी दिखेगा नीचे। तो चलिए फटाफट से देखते जाते हैं। ये मैकेनिकल सिक्सटी परसेंट का कटअप है। उसके बाद साथ साथ नीचे देखेंगे तो फोर्टी परसेंट बिहार गवर्नमेंट का कटअप है मैकेनिकल का। उसके बाद नीचे अगर देखेंगे तो दिव्यांग और स्वतंत्रता सेनानी के लिए कटअप है। हालांकि कटअप पहले के जैसा मैच कर रहा है, जो ऊपर में कटअप ये सब दिख रहा है, लेकिन नीचे का कटअप में दिव्यांग और स्वतंत्रता सेनानी में चेंज कर दी गई है, कहीं कहीं चेंज कर दिया गया है। देख लीजिए ये सिविल यानी असैनिक का यहाँ पर कटअप दिख रहा है, फोर्टी पर, सिक्सटी परसेंट का कटअप यहाँ पर है और कटअप सेम टू सेम यही है, ठीक है, जो कि पहले था, ठीक है। उसके बाद आप देख पाएंगे तो फोर्टी परसेंट गवर्नमेंट के लिए सिविल का कटअप यहाँ पर है, सेम टू सेम कटअप है, कटअप में कोई चेंजिंग यहाँ पर नहीं हुए। लेकिन यहाँ पर दिव्यांग और स्वतंत्रता सेनानी सिविल का कटअप जो यहाँ पर देख रहे हैं, इसमें चेंजिंग देखने को मिला है, ठीक है। उसके बाद नीचे आपको स्लाइड करेंगे तो आपको काउंसलिंग में आने के लिए अभ्यर्थियों के लिए दिशा निर्देश दिया गया है, तो अपना पढ़ लेंगे ध्यान से। और हालांकि मैंने नेक्स्ट वीडियो में बता दूंगा कि क्या-क्या लग रहा है, क्या-क्या नहीं लग रहा है, ठीक है। इसमें सूचना भी है, तो सारा चीज़ आप देख सकते हैं आराम से, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। उसके बाद आपको आवश्यक निर्देश भी है। नीचे आप देखेंगे तो काउंसलिंग के लिए चेक लिस्ट ऐसा जैसे कि पहले काउंसलिंग कराए थे, वो लोग देख रहे होंगे, आराम से जान रहे होंगे, ठीक है, पता है। उसके बाद नीचे आइएगा तो ये स्लिप आपको काउंसलिंग के बाद मिल जाता है, वही है, ठीक है। उसके बाद जैसे जैसे नीचे आप चलेंगे वो था एक्सपीरियंस वालों के लिए। यहाँ पर देखिए, यहाँ पर क्या है कि देखिए सिविल कैंडिडेट का यहाँ पर देख लीजिए, सिविल कैंडिडेट पीएच यानी दिव्यांग और स्वतंत्रता सेनानी के लिए टोटल अट्ठासी, अट्ठासी कैंडिडेट का लिस्ट आया है सिविल के लिए, यहाँ पर सिविल के लिए है, ठीक है। नीचे स्लाइड कीजिए तो मैकेनिकल के लिए पीएच और एफएफ के लिए टोटल इकहत्तर कैंडिडेट का लिस्ट आया है, ठीक है। उसके बाद इलेक्ट्रिकल पीएच और एफएफ के लिए इक्कीस कैंडिडेट का लिस्ट आया है, ठीक है। उसके बाद नीचे देखेंगे तो सिविल सिविल कैंडिडेट के लिए जो कि एक्सपीरियंस ऐड किए थे उनके लिए है, वो पी एच एफ एफ के लिए तीनों ब्रांच के लिए बता दिया। और यहाँ पर सिविल के लिए टोटल छिहत्तर कैंडिडेट हैं यहाँ पर जो कि सेकंड सीटिंग है, यहाँ पर होना है। काउंसलिंग डेट तिथि सब लिखा हुआ है कि कब काउंसलिंग होना है। यहाँ पर मैकेनिकल के लिए अट्ठाईस और इलेक्ट्रिकल के लिए टोटल बारह कैंडिडेट का नाम यहाँ पर आ रहा है, ठीक है। उसके बाद यहाँ पर फर्स्ट सीटिंग में देखेंगे तो सिविल में तो टोटल आपको दिख जाएंगे 150 कैंडिडेट। उसके बाद सिविल सेकंड सीटिंग में देखेंगे तो यहाँ पर आपको टोटल मिल जाएंगे 300 कैंडिडेट। और यहाँ पर उसके बाद अगर सिविल फर्स्ट सीटिंग में देखेंगे तो उसके बाद आपको यहाँ पर मिल जाएंगे डेढ़ सौ कैंडिडेट। उसके बाद आप देखेंगे मैकेनिकल, इधर देखिए, इधर सिविल मैकेनिकल और इधर इलेक्ट्रिकल है, तो इधर सिविल इधर एक सौ चौरानवे और यहाँ पर उनचास उनचास है मैकेनिकल है और इलेक्ट्रिकल में उन्नीस कैंडिडेट है। और उसके बाद बस इतना ही कैंडिडेट का लिस्ट आया है। तो अगर सबको जोड़ जाड़ के करेंगे तो टोटल लगभग लगभग एक हज़ार कैंडिडेट हो जाएंगे, लेकिन मैंने सबको ऐड अभी नहीं किया, जोड़ा नहीं है। आ, बाद में जोड़ के बता देंगे कि कितने कैंडिडेट है। हालांकि आप लोग भी जोड़ सकते हैं, ऐड कर सकते हैं। हालांकि घबराने की कोई बात नहीं है, काफ़ी सारे कैंडिडेट घबरा जाएंगे कि जब एक हज़ार कैंडिडेट का नया लिस्ट आया है, लगभग एक हज़ार कैंडिडेट का नया लिस्ट आया है, आया होगा तो कटअप पर क्या इफेक्ट पड़ेगा, तो ऐसा कुछ बात नहीं है। काफ़ी सारे कैंडिडेट घबरा रहे थे कि ज़्यादा कैंडिडेट आएंगे तो कम मार्क्स वाले छट जाएंगे, तो इसलिए घबराने की बात नहीं है। बस जिसको एक्सपीरियंस मिलना है जूनियर कैंडिडेट को ही एक्सपीरियंस मिलेगा। और जो फेक कैंडिडेट है, जैसे कि जो प्राइवेट का भर दिए होंगे, कुछ फेक सर्टिफिकेट ही बना लिए होंगे, पीआरडी और अलग अलग डिपार्टमेंट का भी एक्सपीरियंस यहाँ पर ऐड कर दिए हैं, उन सभी के लिए यहाँ पर क्या है बुरी खबर है, जो कि उनको छाट दिया जाएगा। जो जूनियर कैंडिडेट उनको लिया जाएगा और जो पीएच और एफएफ का कैंडिडेट है उनको लिया जाएगा। तो यही खुशखबरी था, तो आपको मैंने बता दिया। अच्छे तरीके से इसको समझ लीजिए और पढ़ लीजिए, Telegram Group में मैं प्रोवाइड कर दिया हूँ, ठीक है। ज़्यादा अभी मैं आपको हर बार में बता दे रहा हूँ कि ये लिस्ट आ चुका है। बस इतना ही, हम मिलते हैं नेक्स्ट video में, तब तक के लिए थैंक यू, धन्यवाद।